सर्व शक्तिमान परमेश्वर के वचनों के पाठों का संग रहे देह धारण का रहस्य एक अनुग्रह के युग में यूहन्ना ने यिशु का मार्ग प्रशस्त किया यूहन्ना स्वयम परमेश्वर का कार्य नहीं कर सकता था और उसने मात्र मनुष्य का करतव्य पूरा किया था यद्यपी यूहन्ना प्रभु का अग्रदूत था फिर भी वो परमेश्वर का प्रतिनिधित्व करने में असमर्थ था वो पवित्र आत्मा द्वारा उपयोग किया गया मात्र एक मनुष्य था येशु के बप्तिस्मा लेने के बाद पवित्र आत्मा कबूतर के समान उस परुत्रा तब येशु ने अपना काम शुरू किया अर्थात उसने मसीह की सेवकाई करनी प्रारंब की इसलिए उसने परमेश्वर की पहचान अपनाई क्योंकि वो परमेश्वर से ही आया था भले ही इससे पहले उसका विश्वास कैसा भी रहा हो वो कई बार दुर्बल रहा होगा या कई बार मजबूत रहा होगा ये सब अपनी सेवकाई करने से पहले के उसके सामान्य मानव जीवन से संबंधित था उसका बप्तिस्मा होने के पश्चात उसके पास तुरंथ ही परमेश्वर का सामर्थ और महिमा आ गई और इस प्रकार उसने अपनी सेवकाई करनी आरंब की वो चिन्नों का प्रदर्शन और अध्भुत काम कर सकता था जमतकार कर सकता था और उसके पास सामर्थ और अधिकार था क्योंकि वो सीधे स्वयम परमेश्वर की ओर से काम कर रहा था वो पवित्रात्मा के स्थान पर उसका काम कर रहा था और पवित्रात्मा की आवाज व्यक्ट कर रहा था इसलिए वो स्वयम परमेश्वर था ये निर्विवाद है यूहन्ना वो व्यक्ति था जिसका पवित्रात्मा द्वारा उपयोग किया गया था वो परमेश्वर का प्रतिनिधित्व नहीं कर सकता था नहीं परमेश्वर का प्रतिनिधित्व करना उसके लिए संभव था यदि वो ऐसा करना चाहता, तो पवित्र आत्मा ने इसकी अनुमती नहीं दी होती क्योंकि वो उस काम को करने में असमर्थ था, जिसे स्वयम परमेश्वर संपन करने का इरादा रखता था कदाचित उसमें बहुत कुछ ऐसा था, जो मनुष्य की च्छाका था या कुछ ऐसा, जो विचलन भड़ा था, वो किसी भी परिस्थिती में प्रत्यक्ष रूप से परमेश्वर का प्रतिनिधित्व नहीं कर सकता था उसकी गलतियां और तुरुटि पूर्णता केवल उसका ही प्रतिनिधित्व करती थी, किन्तु उसका काम पवित्र आत्मा का प्रतिनिधित्व था फिर भी, तुम ये नहीं कह सकते कि उसका सब कुछ परमेश्वर का प्रतिनिधित्व करता था क्या उसका विचलन और तुरुटि पूर्णता भी परमेश्वर का प्रतिनिधित्व कर सकते थे? मनुष्य का प्रतिनिधित्व करने में गलत होना सामान्य है परंतु यदि कोई परमेश्वर का प्रतिनिधित्व करने में विचलित होता है, तो क्या ये परमेश्वर के प्रती अनादर नहीं होगा? क्या ये पवित्र आत्मा के विरुध इश निंदा नहीं होगी? पवित्र आत्मा मनुष्य को आसानी से परमेश्वर के स्थान पर खड़े होने की अनुमती नहीं देता भले ही दूसरों के द्वारा उसे उँचा स्थान दिया गया हो यदि वो परमेश्वर नहीं है तो वो अन्त में खड़े रहने में असमर्थ होगा पवित्र आत्मा मनुष्य को जैसे मनुष्य चाहे वैसे परमेश्वर का प्रतिनिधित्व करने की अनुमती नहीं देता उदाहरण के लिए पवित्र आत्मा ने ही यूहन्ना की गवाही दी और उसी ने उसे येशु के लिए मार्ग प्रशस्त करने वाले व्यक्ती के रूप में भी प्रकट किया परन्तु पवित्र आत्मा द्वारा उस पर किया गया कार्य अच्छी तरह से मापा हुआ था यूहन्ना से कुल इतना कहा गया था कि वो येशु के लिए मार्ग तैयार करने वाला बने उसके लिए मार्ग तैयार करे कहने का अभिप्राई ये है कि पवित्र आत्मा ने केवल मार्ग बनाने में उसके कार्य का समर्थन किया और उसे केवल इसी प्रकार का कार्य करने की अनुमती दी उसे कोई अन्यकार्य करने की अनुमती नहीं दी गई थी यूहन्ना ने एलियाह का प्रतिनिधित्व किया था और वो उस नभी का प्रतिनिधित्व करता था जिसने मार्ग तैयार किया था पवित्र आत्मा ने इसमें उसका समर्थन किया था जब तक उसका कार्य मार्ग तयार करना था, तब तक पवित्र आत्मा ने उसका समर्थन किया किन्तु यदि उसने दावा किया होता कि वो स्वयम पर्मेश्वर है और ये कहा होता कि वो छुटकारे का कार्य पूरा करने के लिए आया है तो पवित्र आत्मा को उसे अनुशासित करना पड़ता यूहन्ना का काम चाहे जितना भी बढ़ा रहा हो और चाहे पवित्र आत्मा ने उसे समर्थन दिया हो फिर भी उसका काम असीम नहीं था माना कि पवित्र आत्मा द्वारा उसके कार्य का समर्थन किया गया था परन्तु उस समय उसे दिया गया सामर्थ केवल उसके द्वारा मार्ग तैयार किये जाने तक ही सीमित्था वो कोई अन्यकाम बिल्कुल नहीं कर सकता था क्योंकि वो सिर्फ यूहन ना था जिसने मार्ग तैयार किया था वो यिशू नहीं था इसलिए पवित्र आत्मा की गवाही महत्वपूर्ण है किन्तु पवित्र आत्मा जो कार्य मनुष्य को करने की अनुमती देता है वो और भी अधिक महत्वपूर्ण है क्या यूहन ना ने उस समय जबरदस्ट गवाही प्राप्त नहीं की थी? क्या उसका काम भी महान नहीं था? किन्तु जो काम उसने किया, वो यिशु के काम से बढ़कर नहीं हो सका क्योंकि वो पवित्र आत्मा द्वारा उपयोग किये गए व्यक्ति से अधिक नहीं था और वो सीधे परमेश्वर का प्रतिनिधित्व नहीं कर सकता था और इसलिए उसने जो काम किया वह सी मित था जब उसने मार्ग तैयार करने का काम समाप्त कर लिया पवित्र आत्मा ने उसके बाद उसकी गवाही बरकरार नहीं रखी कोई नया काम उसके पीछे नहीं आया और स्वयम परमेश्वर का काम शुरू होते ही वो चला गया कुछ ऐसे लोग हैं जो दुष्टात माउं से ग्रस्थ हैं और जोर-जोर से चिलाते रहते हैं मैं परमेश्वर हूँ लेकिन अंत में उनका भेद खुल जाता है क्योंकि वे घलत चीज का प्रतिनिधित्व करते हैं वे शैतान का प्रतिनिधित्व करते हैं और पवित्र आत्मा उनपर कोई ध्यान नहीं देता तुम अपने आप को कितना भी बड़ा ठहराओ या तुम कितना भी जोर से चिल लाओ तुम फिर भी एक स्रिजित प्राणी ही रहते हो और एक ऐसा प्राणी जो शैतान से संबंधित है मैं कभी नहीं चिलाता मैं परमेश्वर हूँ मैं परमेश्वर का प्रीय पुत्र हूँ परंतु जो कार्य मैं करता हूँ वो परमेश्वर का कार्य है क्या मुझे चिल्लाने की आवश्शक्ता है? मुझे उंचा उठाए जाने की कोई आवश्शक्ता नहीं है परमेश्वर अपना काम स्वयम करता है और वो नहीं चाहता कि मनुष्य उसे हैसियत या सम्मान जनक उपाधी प्रदान करे उसका काम उसकी पहचान और हैसियत का प्रतिनिधित्व करता है अपने बप्तिस्मा से पहले क्या येश्व स्वयम परमेश्वर नहीं था? क्या वो परमेश्वर द्वारा धारित देह नहीं था? निश्चित रूप से ये नहीं कहा जा सकता कि केवल गवाही मिलने के पश्चात ही वो परमेश्वर का एकलौता पुत्र बना क्या उसके द्वारा काम शुरू करने से बहुत पहले ही येश्व नाम का कोई व्यक्ति नहीं था? तुम नए मार्ग लाने या पवित्र आत्मा का प्रतिनिधित्व करने में असमर्थ हो तुम पवित्र आत्मा के कार्य को या उसके द्वारा बोले जाने वाले वच्चनों को व्यक्त नहीं कर सकते तुम स्वयम परमेश्वर का या पवित्रात्मा का कार्य करने में असमर्थ हो परमेश्वर की बुद्धी, चमतकार और अगाधता और उसके स्वभाव की समग्रता जिसके द्वारा परमेश्वर मनुष्य को ताड़ना देता है इन सब को व्यक्त करना तुम्हारी क्षमता के बाहर है इसलिए परमेश्वर होने का दावा करने की कोशिश करना व्यर्थ होगा तुम्हारे पास सिर्फ नाम होगा और कोई सार नहीं होगा स्वयम परमेश्वर आ गया है, किन्तु कोई उसे नहीं पहचानता फिर भी वो अपना काम जारी रखता है और ऐसा वो पवित्रात्मा के प्रतिनिधित्व में करता है चाहे तुम उसे मनुष्य कहो या परमेश्वर प्रभू कहो या मसीह या उसे बहन कहो इससे कोई फर्क नहीं पड़ता परन्तु जो कार्य वो करता है वो पवित्रात्मा का है और वो स्वयम परमेश्वर के कार्य का प्रतिनिधित्व करता है वो इस बात की परवाह नहीं करता कि मनुष्य उसे किस नाम से पुकारता है क्या वो नाम उसके काम का निर्धारण कर सकता है चाहे तुम उसे कुछ भी कह कर पुकारो जहां तक परमेश्वर का संबंध है वो परमेश्वर के आत्मा का देहधारी स्वरूप है वो पवित्रात्मा का प्रतिनिधित्व करता है और उसके द्वारा अनुमोदित है यदि तुम एक नए युग के लिए मार्ग नहीं बना सकते या पुराने युग का समापन नहीं कर सकते या एक नए युग का सूत्रपात या नया कार्य नहीं कर सकते तो तुम्हें परमेश्वर नहीं कहा जा सकता यहां तक कि जिस मनुष्य का पवित्र आत्मा द्वारा उपयोग किया जाता है, वो भी स्वयम परमेश्वर का प्रतिनिधित्व नहीं कर सकता इतना ही नहीं कि ऐसा व्यक्ती परमेश्वर का प्रतिनिधित्व नहीं कर सकता, बलकि उसके द्वारा किया जाने वाला काम भी सीधे तौर पर परमेश्वर का प्रतिनिधित्व नहीं कर सकता दूसरे शब्दों में, मनुष्य के अनुभव को सीधे तौर पर परमेश्वर के प्रबंधन के अंतरगत नहीं रखा जा सकता और वो परमेश्वर के प्रबंधन का प्रतिनिधित्व नहीं कर सकता वो समस्त कार्य जिसे स्वयम परमेश्वर करता है, ऐसा कार्य है जिसे वो अपनी स्वयम की प्रबंधन योजना में करने का इरादा करता है और वो बड़े प्रबंधन से संबन्ध रखता है मनुष्य द्वारा किये गए कार्य में उसके व्यक्तिगत अनुभव की आपूर्ती शामिल रहती है उसमें उस मार्ग से भिन जिस पर पहले के लोग चले थे अनुभव के एक नए मार्ग की खोज और पवित्र आत्मा के मार्ग दर्शन में अपने भाईयों और बहनों का मार्ग दर्शन करना शामिल रहता है इस तरह के लोग अपने व्यक्तिगत अनुभव या आध्यात्मिक मनुष्यों के आध्यात्मिक लेखन की ही आपूर्ती करते हैं यद्यपी इन लोगों का पवित्र आत्मा द्वारा उपयोग किया जाता है फिर भी वे जो कार्य करते हैं वो छह हजार वर्षी योजना के बड़े प्रबंधन कार्य से संबंध नहीं रखता वे सिर्फ ऐसे लोग हैं जिनहीं पवित्र आत्मा द्वारा विभिन अवधियों में उभारा गया ताकि वे तब तक पवित्र आत्मा की धारा में लोगों की अगवाई करें जब तक कि वे जो कार्य कर सकते हैं वे पूरे न हो जाएं या उनके जीवन का अंत न हो जाएं जो कार्य वे करते हैं वो केवल स्वयम परमेश्वर के लिए एक उचित मार्ग तयार करना है या पृत्वी पर स्वयम परमेश्वर की प्रबंधन योजना का एक निश्चित पहलू जारी रखना है अपने आप में ये लोग उसके प्रबंधन का महान कार्य करने में सक्षम नहीं होते नहीं वे नए मार्गों की शुरुवात कर सकते हैं उनमें से कोई पिछले युग के परमेश्वर के समस्त कार्य का समापन तो बिल्कुल भी नहीं कर सकता इसलिए जो कार्य वे करते हैं वो केवल अपने कार्य संपन करने वाले एक स्रिजित प्राणी का प्रतिनिधित्व करता है वो अपनी सेवकाई संपन करने वाले स्वयम परमेश्वर का प्रतिनिधित्व नहीं कर सकता ऐसा इसलिए है क्योंकि जो कार्य वे करते हैं वो स्वयम परमेश्वर द्वारा किये जाने वाले कार्य के समान नहीं है एक नए युग की शुर्बात करने का कार्य ऐसा नहीं है जो परमेश्वर के स्थान पर मनुष्य द्वारा किया जा सकता हो इसे स्वयम परमेश्वर के अलावा किसी अन्य के द्वारा नहीं किया जा सकता मनुष्य के द्वारा किया जाने वाला समस्त कार्य एक स्रिजित प्राणी के रूप में उसके कर्तव्यका निर्वहन है और वो तब किया जाता है जब पवित्र आत्मा द्वारा उसे प्रेरित या प्रबुद्ध किया जाता है इन लोगुं द्वारा प्रदान किया जाने वाला मार्ग दर्शन, मनुष्य को बस दैनिक जीवन में अभ्यास का मार्ग दिखाना और ये बताना होता है कि उसे किस प्रकार परमेश्वर की इच्छा के साथ समरस्ता में कार्य करना चाहिए मनुष्य के कार्य में न तो परमेश्वर की प्रबंधन योजना सम्मिलित है और नहीं वो पवित्रात्मा के कार्य का प्रतिनिधित्व करता है उदाहरन के लिए गवाह ली और वाच्मेन नी का कार्य मार्ग की अगवाई करना था मार्ग चाहे नया हो या पुराना कार्य बाइबल के सिद्धानतों के भीतर ही बने रहने के आधार पर किया गया था चाहे स्थानी कलीसियाओं को पुनर स्थापित करना हो या स्थानी कलीसियाओं को बनाना हो उनका कार्य कलीसियाओं की स्थापना से संबंधित था उनके द्वारा किये गए कार्य ने उस कार्य को आगे बढ़ाया, जिसे यिशु और उसके प्रेरितों ने समाप्त नहीं किया था, या अनुग्रह के युग में आगे विक्सित नहीं किया था उन्होंने अपने कार्य में उस चीज को बहाल किया, जिसे यिशु ने अपने प्रारम्भिक कार्य में अपने बाद आने वाली पीडियों से करने को कहा था जैसे की अपना सिर ढख कर रखना, बप्तिसमा लेना, रोटी साजहा करना या दाखरस पीना ये कहा जा सकता है कि उनका कार्य बाइबल का पालन करना था और बाइबल के भीतर ही मार्ग तलाशना था उन्होंने किसी तरह के कोई नए प्रयास नहीं किये इसलिए कोई उनके कार्य में केवल बाइबल के भीतर ही नए मार्गों की खोज और साथ ही बहतर और अधिक यथार्थवादी अभ्यास ही देख सकता है किन्तु कोई उनके कार्य में परमेश्वर की वर्तमान इच्छा नहीं खोज सकता और उस कार्य को तो बिल्कुल नहीं खोज सकता जिसे अंत के दिनों में करने की परमेश्वर की योजना है ऐसा इसलिए है क्योंकि जिस मार्ग पर वे चले वो फिर भी पुराना ही था उसमें कोई नवीनी करण और नवीनता नहीं थी उन्होंने यिशु को सलीब पर चड़ाये जाने के तथ्य को पकड़े रखना लोगों को पश्चाताप करने और अपने पाप स्वीकार करने के लिए कहने के अभ्यास का पालन करना और इस तरह की उक्तियों का पालन जारी रखा जैसे की जो अंत तक सहन करता है उसे बचा लिया जाएगा और की पुरुष स्त्री का सिर है और स्त्री को अपने पती की आग्या का पालन करना चाहिए यहां तक कि उन्होंने इस परंपरागत धारना को भी बनाए रखा कि बहने उपदेश नहीं दे सकती वे केवल आग्या पालन कर सकती है यदि इस तरह की अगुआई जारी रही होती तो पवित्र आत्मा कभी भी नया कार्य करने मनुष्यों को सिध्धान्त से मुक्त करने या उन्हें स्वतंत्रता और सुन्दरता के राज्य में ले जाने में समर्थ नहीं होता इसलिए कार्य का ये चरण जो युग का परिवर्तन करता है स्वयम परमेश्वर द्वारा किया और बोला जाना चाहिए अन्यथा कोई व्यक्ती उसके स्थान पर ऐसा नहीं कर सकता अभी तक इस धारा के बाहर पवित्र आत्मा का समस्त कार्य एकदम रुख गया है और जिन्हें पवित्र आत्मा द्वारा उपयोग किया गया था वे दिखभ्रमित हो गये हैं इसलिए चूंकि पवित्र आत्मा द्वारा उपयोग किये गये मनुश्यों का कार्य स्वयम परमेश्वर द्वारा किये गये कार्य से भिन्न है इसलिए उनकी पहचान और जिन व्यक्तियों की ओर से वे कार्य करते हैं वे भी उसी तरह से भिन्न है ऐसा इसलिए है, क्योंकि पवित्र आत्मा जिस कार्य को करने का इरादा करता है, वो भिन्न है और इसलिए समान रूप से कार्य करने वालों को अलग-अलग पहचान और हैसियत प्रदान की जाती है पवित्र आत्मा द्वारा उपयोग किये जाने वाले लोग कुछ नया कार्य भी कर सकते हैं और वे पूर्व युग में किये गए किसी कार्य को हटा भी सकते हैं किन्तु उनके द्वारा किया गया कार्य नए युग में पर्मेश्वर के स्वभाव और उसकी इच्छा को व्यक्त नहीं कर सकता। वे केवल पूर्व युग के कार्य को हटाने के लिए कार्य करते हैं और सीधे तोर पर स्वयम पर्मेश्वर के स्वभाव और उसकी इच्छा का प्रतिनिधित्व करने के उद्देश्य से कोई नया कार्य करने के लिए कुछ नहीं करते। इस प्रकार चाहे वे पुराने पढ़ चुके कितने भी अभ्यासों का उन्मुलन कर दें या वे कितने भी नए अभ्यास आरंभ कर दें, वे फिर भी मनुष्य और स्रिजित प्राणियों का प्रतिनिधित्व करते हैं। किन्तु जब स्वयम परमेश्वर कार्य करता है, तो वो खुल कर प्राचीन युग के अभ्यासों के उन्मुलन की घोशना नहीं करता, या सीधे तोर पर नए युग की शुरुवात की घोशना नहीं करता। वो अपने कार्य में स्पष्ट और इमानदार है। वो उस कार्य को करने में बेबाक है, जिसे करने का वो इरादा रखता है। अर्थात वो उस कार्य को सीधे तोर पर व्यक्त करता है, जिसे उसने किया है। वो अपने अस्तित्व और स्वभाव को व्यक्त करते हुए, अपने मूल इरादे के अनुसार सीधे तोर पर अपना कार्य करता है। जैसा की मनुष्य देखता है, उसका स्वभाव और कार्य भी पिछले युगों से भिन्न है। किन्तु स्वयम परमेश्वर के द्रिष्टिकून से, ये मात्र उसके कार्य की निरंतरता और आगे का विकास है। जब स्वयम परमेश्वर कार्य करता है, तो वो अपने वचन व्यक्त करता है और सीधे नया कार्य लाता है। इसके विपरीत जब मनुष्य काम करता है, तो वो विचार विमर्ष एवं अध्ययन के माध्यम से होता है। या वो दूसरों के कार्य की बुनियाद पर निर्मित ज्ञान का विस्तार और अभ्यास का व्यवस्थापन है। कहने का अर्थ है कि मनुष्य द्वारा किये गए कार्य का सार, किसी स्थापित व्यवस्था का अनुसरन करना और नए जूतों से पुराने मार्ग पर चलना है। इसका अर्थ है कि पवित्र आत्मा द्वारा उपयोग किये गए मनुष्यों द्वारा अपनाया गया मार्ग भी, स्वयम परमेश्वर द्वारा शुरू किये गए मार्ग पर ही बना है। इसलिए कुल मिलाकर मनुष्य फिर भी मनुष्य है और पर्मेश्वर फिर भी पर्मेश्वर है। यूहन्ना प्रतिज्याद्वारा जन्मा था। बहुत कुछ वैसे ही जैसे अबराहम की यहां इसहाक पैदा हुआ था। उसने यीशू के लिए मार्ग तयार किया और बहुत कार्य किया किन्तु वो पर्मेश्वर नहीं था। बलकि वो नबियों में से एक था क्योंकि उसने केवल यीशू के लिए मार्ग प्रशस्थ किया था। उसका कार्य भी महान था और केवल उसके द्वारा मार्ग तयार किये जाने के बाद ही यीशू ने आधिकारिक रूप से अपना कार्य शुरू किया। संक्षेप में उसने केवल यीशू के लिए श्रम किया और उसके द्वारा किया गया कार्य यीशू के कार्य की सेवा में था। उसके द्वारा मार्ग प्रशस्थ किये जाने के बाद यीशू ने अपना कार्य शुरू किया। कार्य जो नया, अधिक ठोस और अधिक विस्त्रत था यूहन्ना ने कार्य का केवल शुरुवाती अंच किया नए कार्य का ज्यादा बड़ा भाग येशु द्वारा किया गया था यूहन्ना ने भी नया कार्य किया किन्तु उसने नए युग का सूत्रपात नहीं किया था यूहन्ना प्रतिज्याद्वारा जन्मा था और उसका नाम स्वर्गदूत द्वारा दिया गया था उस समय कुछ लोग उसका नाम उसके पिता जकर्याह के नाम पर रखना चाहते थे परंतु उसकी मा ने कहा इस बालक को उस नाम से नहीं पुकारा जा सकता उसे यूहन्ना के नाम से पुकारा जाना चाहिए ये सब पवित्र आत्मा के आदेश से हुआ था यिशु का नाम भी पवित्र आत्मा के आदेश से रखा गया था उसका जन्म पवित्र आत्मा से हुआ था और पवित्र आत्मा द्वारा उसकी प्रतिग्या की गई थी यिशु परमेश्वर, मसीह और मनुष्य का पुत्र था किन्तु यूहन्णा का कार्य भी महान होने के बावजूद उसे परमेश्वर क्यों नहीं कहा गया यीशु द्वारा किये गए कार्य और यूहन्ना द्वारा किये गए कार्य में ठीक ठीक क्या अंतर था? क्या सिर्फ यही एक कारण था कि यूहन्ना वो व्यक्ति था जिसने यीशु के लिए मार्ग तयार किया था? या इसलिए क्योंकि इसे परमेश्वर द्वारा पहले से ही नियत कर दिया गया था यद्यपी यूहन्ना ने भी कहा था मन फिराओ क्योंकि स्वर्ग का राज निकटा गया है और उसने स्वर्ग के राज्य के सुसमाचार का भी उपदेश दिया था किन्तु उसका कार्य आगे नहीं बढ़ा और उसने मात्र शुरुवात की इसके विपरीत येशु ने एक नए युग का सूत्रपात करने के साथ साथ पुराने युग का अंत भी किया किन्तु उसने पुराने विधान की व्यवस्था भी पूरी की उसके द्वारा किया गया कार्य यूहन्ना के कार्य से अधिक महान था और इतना ही नहीं वो समस्त मानव जाती को छुटकारा दिलाने के लिए आया उसने कार्य के इस चरण को पूरा किया जबकि यूहन्ना ने बस मार्ग तैयार किया यद्यपी उसका कार्य महान था, उसके वचन बहुत थे और उसका अनुसरण करने वाले चेले भी बहुत थे फिर भी उसके कार्य ने लोगों के लिए एक नई शुरुवात लेकर आने से बढ़कर कुछ नहीं किया मनुष्य ने उससे कभी जीवन, मार्ग या गहरे सत्य प्राप्त नहीं किये नहीं मनुष्य ने उसके जरिये परमेश्वर की इच्छा की समझ प्राप्त की युहना एक बहुत बड़ा नभी था जिसने यीशु के कार्य के लिए नई जमीन खोली और चुने हुओं को तैयार किया वो अनुग्रह के युग का अग्रदूद था ऐसे मामले केवल उनके सामान्य मानवी स्वरूप देख कर नहीं पहचाने जा सकते ये इसलिए भी उचित है क्योंकि युहना ने भी काफी उलेखनी ये काम किया और इतना ही नहीं पवित्र आत्मा द्वारा उसकी प्रतिज्या की गई थी और उसके कार्य को पवित्र आत्मा द्वारा समर्थन दिया गया था ऐसा होने के कारण केवल उनके द्वारा किये जाने वाले कार्य के माध्यम से व्यक्ति उनकी पहचान के बीच अंतर कर सकता है क्योंकि किसी मनुष्य के बाहरी स्वरूप से उसके सार के बारे में बताने का कोई उपाय नहीं है नहीं कोई ऐसा तरीका है जिससे मनुष्य ये सुनिष्चित कर सके कि पवित्र आत्मा की गवाही क्या है यूहन्ना द्वारा किया गया कार्य और येशु द्वारा किया गया कार्य भिन प्रकृतियों के थे इसी से व्यक्ति ये निर्धारित कर सकता है कि यूहन्ना परमेश्वर्था या नहीं यीशु का कार्य शुरू करना, जारी रखना, समापन करना और सफल बनाना था उसने इनमें से प्रत्येक चरण पूरा किया था जबकि यूहन्ना का कार्य शुरुवात से अधिक और कुछ नहीं था आरंभ में यीशु ने सुसमाचार फैलाया और पश्चात ताप के मार्ग का उपदेश दिया और फिर वो मनुष्य को बप्तिस्मा देने लगा बीमारों को चंगा करने लगा और दुष्टात माओं को निकालने लगा अंत में उसने मानव जाती को पाप से छुटकारा दिलाया और संपूर्ण युग के अपने कार्य को पूरा किया उसने लगभग हर स्थान पर जाकर मनुष्य को उपदेश दिया और स्वर्ग के राज्य का सुसमाचार फैलाया इस दृष्टी से यीशु और यूहनना समान थे अंतर ये था कि यीशु ने एक नए युग का सूत्रपात किया और वो मनुष्य के लिए अनुग्रह का युग लाया उसके मुह से वो वचन निकला जिसका मनुष्य को अभ्यास करना चाहिए और वो मार्ग निकला जिसका मनुष्य को अनुग्रह के युग में अनुसरन करना चाहिए और अंत में उसने छुटकारे का कार्य पूरा किया यूहनना ये कार्य कभी नहीं कर सकता था और इसलिए वो यीशु ही था जिसने स्वयम परमेश्वर का कार्य किया और वही है जो स्वयम परमेश्वर है और सीधे परमेश्वर का प्रतिनिधित्व करता है मनुष्य की धारणाएं कहती हैं कि वे सभी जो प्रतिग्या द्वारा जन में थे पवित्र आत्मा से जन में थे जिनका पवित्र आत्मा ने समर्थन किया था और जिन्होंने नए मार्ग खोले वे परमेश्वर हैं। इस तर्क के अनुसार यूहना भी परमेश्वर होगा और मूसा, अब्राहम और दाउद ये सब भी परमेश्वर होंगे। क्या ये निरा मजाक नहीं है? क्या ये परमेश्वर होगा हैं।